हेलो एवरीवन, नमस्ते। तो आज मैं जो ये रीडिंग करने जा रही हूँ गाइस, उसका टॉपिक है Who Loves you. Okay, means यहाँ पे मैं ये एक्सप्लेन करने जा रही हूँ कि कौन ऐसे इंसान हैं जो कि आपसे बेहद प्यार करते हैं। ठीक है गाइस, तो उस इंसान के बारे में आज मैं सारी इंफॉर्मेशन आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगी, about their looks, about their nature, about their intention, सब कुछ। ठीक है, सो गाइज यहाँ पे मैंने बर्थ डेट के अकॉर्डिंग दो पाइल सेलेक्ट करे हुए हैं, तो आप लोग अपने अपने बर्थ डेट्स के अकॉर्डिंग Pile 1 और Pile 2 चूज़ कर लेना। Pile नंबर 1 उन लोगों के लिए है जिनका भी बर्थ डेट 1 से लेकर 15 के अंदर आता है, एंड Pile नंबर 2 उन लोगों के लिए है जिनका भी बर्थ डेट 16 से लेकर 31 के अंदर आता है। ठीक है गाइस, और ये जो रीडिंग मैं करने जा रही हूँ ये timeless है, general reading भी है और ये फॉर बोथ मेल्स और फीमेल्स हर किसी के लिए है। और मेरे जितने भी रीडिंग्स होते हैं ना गाइस, सारे ही timeless होते हैं और general reading भी होते हैं। तो आप लोग जब भी चाहो मेरी जिस भी रीडिंग को रेफर कर सकते हो अकॉर्डिंग टू योर प्रॉब्लम्स, और आप लोगों को उसका सोल्यूशन मिल जाएगा गाइस। और मेरे ब्लेसिंग्स हमेशा आप लोगों के साथ ही रहती है और आगे भी रहेगी। तो गाइस आप लोग भी थोड़ा सपोर्ट दिखाना, जितना ज़्यादा हो सके आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना गाइस, ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं भी ढेर सारे न्यू न्यू टॉपिक्स के ऊपर रीडिंग्स कर पाऊँ एंड आप लोगों की life में छोटी सी प्यारी सी हेल्प ला पाऊँ गाइस। सो अभी हम रीडिंग शुरू करते हैं Pile नंबर 1 से और देखते हैं कि क्या-क्या कार्ड्स भी आए हैं। So guys for Pile number 1 मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए दो कार्ड सिलेक्ट करे हुए हैं। द हर्मिट का कार्ड है गाइस इन रिवर्स में एंड टू ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। सो गाइस ये जो भी इंसान है जो कि आपसे प्यार करता है वो इंसान बहुत ही ज़्यादा एक, अ, इंट्रोवर्ट नेचर के है गाइस। मीन्स ज़्यादा किसी से बातचीत करना उन्हें अच्छा नहीं लगता। इवन अपने स्टडी life में या फिर अपने career में आप कह लो, वो बहुत ही ज़्यादा अलग थलग रहते हैं, अकेले काम करना ज़्यादा प्रेफर करते हैं, टीम में काम करना उन्हें पसंद नहीं है। एक लोनर मैं उन्हें बोल सकती हूँ। और एक नेचर और भी है उनका जहाँ पे कि उन्हें इंटरफेरेंस पसंद नहीं है। मीन्स थोड़े खुद के मर्जी के मालिक आप कह लो, ठीक है, इस तरह का उनका नेचर है। और देखा जाए तो ऐसा नेचर गलत भी नहीं होता है गाइस। और अभी आपके पर्सन सिंगल हैं एंड चांसेस आर देयर कि आपके पर्सन जो हैं ये वो एक वर्जिन भी हैं, उन्होंने कभी किसी के साथ, अम, फिजिकली वो इंसान इंटीमेट नहीं हुआ है, ठीक है, मीन्स वो सब फेज ये पर्सन के life में कभी आया ही नहीं है। चांसेस ये भी है कि वो इंसान एज में आपसे बहुत छोटे हो सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा। मीन्स यहाँ पे एज गैप है गाइस, आप उनसे थोड़े मैच्योर हो, आप सोच वाइज भी आपके अंदर वो मैच्योरिटी है। लेकिन गाइस एक चीज़ मैं बता दूं, आपके ये जो lover हैं, ये जो पर्सन है जो कि आपसे प्यार करते हैं, उनके अंदर भी वो मैच्योरिटी है, समझ है। भले ही उनका एज कम है लेकिन उनके अंदर वो इमोशनल मैच्योरिटी है, जहाँ पे कि उन्हें पता है कि रिलेशनशिप का इम्पोर्टेंस क्या है, फैमिली क्या है, रेस्पॉन्सिबिलिटी क्या है। एक रेस्पॉन्सिबल इंसान मैं उन्हें बोल सकती हूँ। You know what guys, कि ये इंसान बहुत ही ज़्यादा एक लॉयल इंसान है। ये कभी भी आपको धोखा नहीं देंगे अगर आप दोनों रिलेशनशिप में आ जाते हो। एंड यहाँ पे मुझे मैरिज भी दिख रहा है guys, intuitively I can say कि आप दोनों का चांसेस है कि शादी हो सकती है। और अभी तो ये इंसान अपने career को लेके बहुत ज़्यादा सीरियस है, दिन रात मेहनत कर रहा है और पैसे कमाने का जुनून है। कई सारे projects at a time handle कर रहा है, पार्ट टाइम जॉब्स कर रहा है, just to earn more money. क्योंकि गाइस ये इंसान अभी स्टेबल नहीं है फाइनेंशियली और इतना ज़्यादा खर्चा भी नहीं कर रहा है ये इंसान, because ये इंसान को इंडिपेंडेंट life जीना है, अपना खुद का पैसा कमाना है। तो गाइस मैच्योरिटी तो है ये इंसान के अंदर और career को लेके सीरियस है, अपना नाम बनाना चाहता है, एक मुकाम बनाना चाहता है। And you know what guys कि ये इंसान के अंदर समझ की कमी नहीं होगी, सही क्या है गलत क्या है, प्रॉपर बैलेंस है ये इंसान के अंदर। और एक चेंजेबल पर्सन भी है। मीन्स ये इंसान के अंदर एक क्वालिटी मुझे दिख रही है जहाँ पे कि अगर ये फैमिली के साथ है तो वहाँ पे ये बहुत ही ज़्यादा इमोशनल वे में बातचीत करते हैं। जब फ्रेंड्स के साथ हैं एट that moment ये इंसान फन लविंग पर्सन बन जाते हैं। तो गाइस थोड़ा एडॉप्टेबल है, सिचुएशन के हिसाब से वो अपने नेचर को अडॉप्ट कर लेते हैं एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग, ठीक है। और uh, मुझे सिर्फ मैक्सिमम चीज़ यही दिख रहा है दैट ये इंसान आपके पास आने से पहले अपना एक स्टेबल career बनाना चाहते हैं ताकि सर उठा के आपके सामने आए एंड प्रपोज कर पाए, चाहे ये लड़का हो चाहे ये, ये लड़की हो, ठीक है। और गाइस ये मैं दावे के साथ बोल सकती हूँ दैट इनके life में कभी भी कोई इंसान पहले नहीं था या नहीं थी, और ये इंसान सिंगल हैं और वर्जिन भी हैं और आपसे बेहद प्यार करते हैं।
और जब आप दोनों रिलेशनशिप में आ जाओगे एट दैट टाइम आपको एक चीज़ इनके अंदर बहुत ज़्यादा पसंद आएगी एंड वो चीज़ ये है कि ये इंसान का बैलेंसिंग नेचर कि काम और घर, काम और प्यार, फैमिली, हर एक चीज़ को कैसे बैलेंस करते हैं, सबको कैसे सही वक्त देते हैं, सब कुछ ये इंसान के अंदर होगा एंड आपको वो चीज़ बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और गाइस ये इंसान बहुत ही ज़्यादा एडप्टेबल है गाइस, मीन्स जब आप आपके पर्सन ये इंसान को अपने फैमिली के सामने लेके जाओगे एट दैट टाइम वो उनके साथ ऐसे घुल मिल जाएंगे ना कि आपको लगेगा कि यार ये इंसान को समझना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। कभी ये इंसान टोटली लोनर है, कभी फैमिली के साथ वन लविंग वे में बात कर रहा है, कभी बहुत ज़्यादा रोमांटिक हैं। तो गाइस थोड़ा मिस्टीरियस वाइब्स भी आएगा आपको, लेकिन यहाँ पे प्यार बहुत है गाइस और सच्चा प्यार है, ट्रू लव है, ये कोई इल्यूजन नहीं है। अगर मैं साइंस की बात करूँ तो ये इंसान का जो बर्थ चार्ट होगा उसमें उसका एसेंडेंट साइन, सन साइन या मून साइन जो है वो अर्थ साइन का होने के चांसेस है। टैरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न। वर्गो यहाँ पे स्ट्रांगली रिफ्लेक्ट कर रहा है कार्ड्स के ऊपर एंड कुछ लोगों के लिए मुझे वो एरीज भी दिख रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने कुछ एक्स्ट्रा कार्ड्स निकाले हुए हैं। तो फेशियल फीचर्स जो होगा गाइस बहुत ही ज़्यादा इनोसेंट फेस होगा, पिंक कलर के लिप्स होंगे, वो अल्कोहल, सिगरेट, शराबे ये सब आपके पर्सन इनटेक नहीं करते हैं, थोड़े डिसेंट पर्सन हैं और रेस्पेक्ट दे के बात करना उन्हें पसंद है। हार्ड वर्कर है, मेहनत से काम करना उन्हें अच्छा लगता है, मनी माइंडेड है, बहुत ज़्यादा पैसे कमाने का जुनून है। आप दोनों के बीच में एक पास्ट लाइफ कनेक्शन है गाइस, आप दोनों शादी ही करने वाले हो, ये आपके फ्यूचर स्पाउस ही होंगे गारंटी के साथ हंड्रेड परसेंट, ठीक है। और एक चीज़ है कि आप दोनों जब रिलेशनशिप में आ जाओगे गाइस, आफ्टर दैट आप दोनों के लाइफ में एक लक आ जाएगा। और गाइस ये इंसान आपसे छोटे ही होंगे, यंग होंगे, ठीक है। और आप दोनों के बीच में कोई शाइनेस नहीं रहेगा, कोई सीक्रेट्स कभी नहीं रहेगी गाइस। और ये एक ट्रू लव भी है। And you know what guys, आप दोनों इस रिलेशनशिप में सेटिस्फाई रहोगे, खुश रहोगे। ये एक हैप्पी मैरिड लाइफ में तब्दील होने वाला है। ये आपके फ्यूचर के हस्बैंड या फिर वाइफ ही होंगे गाइस, ठीक है। सो आप बहुत लकी हो कि ऐसा इंसान आपके लाइफ में आने वाला है जो कि आपसे सच्चा प्यार करता है। और मुझे एक चीज़ देखा, जिस दिन आप ये पर्सन से मिले हो ना, उस दिन आपने इस पर्सन को कुछ हेल्प किया था। मीन्स माइनर सा भी हेल्प हो सकता है। सपोज कुछ चीज़ गिर गई एंड आपने उनको दे दिया, या फिर उनको प्रोजेक्ट में कोई हेल्प चाहिए आपने कर दिया, लेकिन एक छोटा सा हेल्प हेल्प दिख रहा है मुझे। एंड उसी दौरान ये इंसान आपसे प्यार कर बैठे थे, ऐसा आपका स्टोरी मुझे दिख रहा है गाइस, ठीक है। सो ये था reading for pile number one. तो अभी हम मूव करते हैं पाइल नंबर टू की तरफ। So guys for pile number two मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए दो कार्ड सिलेक्ट करे हुए हैं। The wheel of Fortune का कार्ड है guys and queen of swords का कार्ड है इन रिवर्स में। सो गाइस जो भी ये इंसान है जो कि आपसे बेहद प्यार करते हैं, ये इंसान कोई आपके पास्ट के बीएफ या जीएफ हैं या फिर आपके पास्ट की कोई एक फ्रेंड है, but you know this person और आपका एक रिलेशनशिप रह चुका है गाइस इस इंसान के साथ, चाहे वो फ्रेंडशिप का हो या फिर पास्ट बीएफ या जीएफ टाइप का कुछ रिलेशनशिप हो, लेकिन रिलेशनशिप था, था, अभी नहीं है, था। और वो जो फेज था ना, जब आप उस इंसान को जानते थे, आइदर आप एज ए फ्रेंड जानो या फिर एज ए lover जानते थे, उस टाइम पे वो इंसान का नेचर बहुत ही ज़्यादा ख़राब साइड से था गाइस। मीन्स मैं यहाँ देख पा रही हूँ एक कोल्ड हार्टेड इंसान जो कि कभी भी किसी के साथ लड़ाई झगड़े कर सकता है, गालियाँ बक सकता है, और उनका जो लैंग्वेज है ना, जो भाषा है ना, वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब साइड से है गाइस। मीन्स बोलने से पहले नहीं सोचेंगे, किसी को भी हर्ट कर लेंगे, जहाँ पे कि मीन्स ये इंसान का जो एक्चुअल नेचर था ना, वो बहुत ही ज़्यादा अनफॉरगिविंग नेचर था, जहाँ पे कि आप उस इंसान को कभी भी माफ़ नहीं कर सकते हो उनके हरकतों के लिए। बहुत ही ज़्यादा हार्श वर्ड्स वो यूज़ करते थे, मैनिपुलेटिव थे, हमेशा चिकनी चुपड़ी बातें करके आपको अपनी बातों में बहला फुसला के अपना काम निकलवाना। एंड जब आपको उनकी ज़रूरत पड़ती थी एंड उस टाइम पे वो बोलते थे कि नहीं यार बिज़ी हूँ, बस बाद में आ, मिलता है, तू हैंडल कर लेना, लाइक that. उस तरह से बहुत हार्श रूड वे में वो इंसान आपसे बात करते थे, प्रॉपर कम्युनिकेशन नहीं होता था, बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव सोच वाले इंसान थे गाइस, बहुत ज़्यादा सेल्फिश मैं बोल सकती हूँ उन्हें, ओके। और किसी चीज़ का बैलेंस ही नहीं था, पैसे खर्च करने का शौक उनको जैसे कि बचपन से है, पैसों की कोई तंगी नहीं थी उनके पास, फैमिली के पास पैसे हैं, मेरे बाप का पैसा है, मेरे बाप की प्रॉपर्टी है, समथिंग लाइक that words वो हमेशा यूज़ करते थे जब भी वो बात करते थे आपके साथ। एंड आपको बहुत बुरा फील होता था गाइस, क्योंकि फ्रेंड हो या फिर बीएफ या जीएफ हो, कोई भी एक सलीका होता है बात करने का। आप ऐसे धौस नहीं जमा सकते हो कि जहाँ पे आप किसी को नीचा दिखा रहे हो। And because of that kind of situation वो एक टॉक्सिक रिलेशनशिप था गाइस, चाहे वो फ्रेंडशिप हो या फिर एक लव रिलेशनशिप हो, लेकिन वो एक ट्रॉमा की तरह था जहाँ पे कि उसे झेलना इम्पॉसिबल हो चुका था गाइस। एंड आफ्टर दैट आपने डिसाइड किया, मुझे ये आपकी तरफ से दिख रहा है दैट आपने वो रिलेशनशिप ख़त्म कर दिया था, आपने ख़त्म किया, ठीक है, आपने बोल दिया बस इट्स ओवर, और नहीं हो सकता, चाहे वो फ्रेंडशिप हो या फिर रिलेशनशिप हो गाइस। और आप उस रिलेशनशिप से बाहर आ चुके हो, आप मूव ऑन कर चुके हो गाइस। लेकिन हाँ, कभी कभार कुछ चीज़ें हमारे मन में रह जाती है कि उसके साथ मैं रिलेशनशिप में था या फिर फ्रेंडशिप में था, पर वो चला नहीं। जब भी आप अकेले रहते हो आपके मन में वो चीज़ आ जाती है। And you know what guys, क्यों आती है वो? क्योंकि अभी वो इंसान आपके बारे में सोच रहे हैं, वही इंसान है जो कि आपसे प्यार कर बैठे हैं। आफ्टर दैट ब्रेकअप और आफ्टर दैट सेपरेशन उस इंसान को आपका इम्पोर्टेंस पता चला है एंड अभी वो इंसान चेंज हो चुके हैं गाइस। ज़्यादातर ह्यूमन नेचर जो होता है वो चेंजेबल नहीं होता है, जो इंसान जैसा होता है वैसा ही रहता है। लेकिन यहाँ पे ये इंसान चेंज हो चुके हैं, आपके प्यार ने उस इंसान को चेंज कर दिया है। ये एक साइकिल है गाइस, रोटेटिंग मोड में था, जहाँ पे कि वो इंसान पहले 180 डिग्री अलग टाइप का बिहेव करते थे एंड जब आप उनसे फिर से मिलोगे गाइस, उस टाइम पे ये इंसान अलग वे में रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। एक सर्कल का दो पार्ट अलग अलग वे में यहाँ पे मुझे दिख रहा है। एक ब्लैक डार्क साइड है, एक जहाँ पे कि नेगेटिविटी दिख रही है मुझे, एंड उसका ऑपोजिट साइड जो है ना, वहाँ पे ये इंसान बहुत ही ज़्यादा प्योर काइंड हार्टेड है। टोटली ऑपोजिट हो गया है ये इंसान, जहाँ पे कि गाइस आप समझ ही नहीं पाओगे कि ये इंसान ऐसे कैसे चेंज हो गया। लेकिन यहाँ पे प्यार है guys, and because of that love ये इंसान चेंज हो गया है। पैसों की वैल्यू करते हैं, फैमिली की वैल्यू करते हैं, लोगों की रेस्पेक्ट भी कर रहे हैं। गालियाँ बकना या फिर किसी को नीचा दिखाना ये इंसान कर नहीं रहे हैं। बहुत ही ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड वे में ये इंसान का लाइफ चेंज हुआ है। बिकॉज गाइस ये फॉर्चून्ड था, ये डेस्टिन्ड था कि ऐसा होगा ही होगा।
और अभी आप दोनों बहुत जल्दी फिर से मिलने वाले हो गाइस। रिकॉन्सिलेशन मुझे दिख रहा है, वो वर्ड दिखा मुझे। और आफ्टर दैट मीटिंग आप दोनों के life में एक लक आने वाला है। And you know what guys, आपको सुन के ये खुशी होगी कि आपके ये जो पर्सन है वो अपने काम को भी बहुत ज़्यादा सीरियसली ले रहे हैं। जो भी चेंजेस अपने वर्क फील्ड में आता है उसे वो अच्छे से अडॉप्ट करते हैं और सबसे सब जितने भी को वर्कर्स हैं ना उनके साथ अच्छे से बात करते हैं, उनके साथ मिसबिहेव नहीं करते हैं और उनको कई सारे प्रमोशंस भी मिले हुए हैं। ग्रोथ कमाल का है उनके life में, ठीक है। एंड बिकॉज ऑफ यू उनके सक्सेस में एक ही इंसान का हाथ है गाइस, एंड वो हो सिर्फ और सिर्फ आप। एंड वही चीज़ वो आपसे मिल के बताना चाहते हैं कि तुमने मुझे चेंज कर दिया, तुम्हारी वजह से मैं आज उस मुकाम पे हूँ जहाँ पे कि लोग मुझे रेस्पेक्ट देते हैं। गाइस बहुत ज़्यादा ये ना मीन्स, अ, खुशी की बात होती है कि आप किसी के सक्सेस में सेम भागीदारी रखते हो, आप बहुत लकी हो उस इंसान के लिए। एंड जब आप दोनों फिर से मिलोगे गाइस, यहाँ पे एडजस्टमेंट्स मुझे दिख रही है जहाँ पे कि आप दोनों ही एडजस्ट करने के लिए रेडी रहोगे। एंड ज़्यादातर मुझे आपके पर्सन के साइड से ही दिख रहा है जहाँ पे कि ही और she will tell you कि मुझे आपके साथ रहना है, आप बोलो मुझे, मुझे कैसे रहना है, आप, मैं उसी तरह से ही रहना शुरू कर दूंगा या कर दूंगी, लाइक दैट। बिकॉज गाइस यहाँ पे प्यार है, ट्रस्ट है, एक लस्ट भी है। ओके, अगर मैं साइंस की बात करूँ तो आपके पर्सन के बर्थ चार्ट में उनका एसेंडेंट साइन, सन साइन या मून साइन जो है वो फायर साइन का होने के चांसेस है, एरिस, लियो, सैज, या फिर एयर साइन का होने के चांसेस है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, ठीक है। एक चीज़ है गाइस कि आप दोनों के बीच में अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है, फिजिकल अट्रैक्शन, एंड जो कि पास्ट में भी था गाइस, ठीक है। और, अ, हार्ट ब्रेक तो हुआ है दोनों के ही साइड से, आपके साइड से भी एंड आपके पर्सन की साइड से भी, लेकिन आपके मन में था कि नहीं ये रिलेशनशिप नहीं चलेगा। लेकिन गाइस वो एक इल्यूजन था, मीन्स आपको ऐसा लग रहा था कि ये इंसान कभी नहीं बदलेंगे, लेकिन गाइस वो हो चुका है, ये इंसान बदल चुके हैं और ये इंसान आपसे सच्चा प्यार करता है गाइस, lover है, ट्रू lover है। And you know what guys, आप दोनों एक ट्विन फ्लेम जर्नी में भी हो and because of that reason आप दोनों अलग होने के बाद फिर से पास आओगे ही आओगे। ये डेस्टिन है, ये बदल नहीं सकता गाइस। और कई सारे अपॉर्चुनिटीज़ आपके life में एंड आपके पर्सन के life में आ जाएंगे after your second meeting, means luck आ जाएगा आपके life में भी एंड आपके पर्सन के life में भी। रुके हुए काम शुरू हो जाएंगे guys. And union and partnership, आप दोनों फिर से रिलेशनशिप में आ जाओगे, ये गारंटेड है। और चांसेस आर देयर कि आपका लव मैरिज होगा, अरेंज मैरिज नहीं, लव मैरिज ही है आपके किस्मत में गाइस, Pile नंबर 2। और very soon meet, see divine आपको खुद बोल रही है कि आप टेंशन मत लो गाइस, प्यार है आपकी किस्मत में और बहुत जल्दी आप मिलने वाले हो उनसे। और ये इंसान अभी फैमिली पर्सन हो चुके हैं, मीन्स टोटली अलग हो चुके हैं गाइस, टोटली। और वो आपको बोलेंगे कि हम ना शादी जल्दी कर लेंगे, लाइक that. एंड आप सोचोगे कि यार जिस इंसान को शादी से इतनी नफरत थी वो इंसान खुद बोल रहा है कि उसे शादी करनी है। और आपके साथ बहुत मजाक वे में बात करते होंगे, फनी वे में बात करते होंगे एंड शायरी करने का भी शौक होगा आपके पर्सन को। और मैच्योर इंसान है, आपसे मैच्योर होने के चांसेस है, एज वाइज भी, माइंड वाइज तो मुझे ज़्यादातर आप ही मैच्योर दिख रहे हो गाइस मेरे व्यूअर्स, लेकिन एज वाइज ये इंसान में मैच्योरिटी रहेगी, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा नहीं, 4 से 6 साल का एज गैप रहेगा। कुछ लोगों के लिए मुझे ये दिख रहा है गाइस, ये इंसान कोई आपके सीनियर हो सकते हैं, बॉस, मेंटोर होने के चांसेस है, ठीक है गाइस। प्रोफेसर भी हो सकते हैं। गुरु शिष्य वाइब्स मुझे आ रही है, आइदर आपका सेवेंथ हाउस में, अ, सेजिटेरियस होगा या फिर, अ, आपका सेवेंथ लॉर्ड जो है वो मुझे सिक्स्थ हाउस में या फिर टेंथ हाउस में दिख रहा है गाइस, ठीक है। चांसेस आर देयर कि आप किसी वर्क टाइप के एनवायरनमेंट में आपका पहला मुलाकात हुआ था या फिर आप दोनों अपने, अ, कॉलेजेस में मिले थे, लाइक कुछ उस तरह से ही मुझे दिख रहा है, ठीक है। सो गाइस ये था रीडिंग आप लोगों के लिए। तो अगर आप लोगों को मेरे जो रीडिंग्स होते हैं वो रेजोनेट करते हैं या फिर आप लोगों को सुनना ही अच्छा लगता है गाइस, तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, लाइक कर सकते हो एंड शेयर भी कर सकते हो अपने फैमिली, फ्रेंड्स एंड कलीग्स के साथ। तो गाइस सपोर्ट दिखाओ और मेरे ब्लेसिंग्स हमेशा आप लोगों के साथ ही रहती है। So take care and be safe, love you all, thank you, bye.